Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं Aniket Aggarwal एंड आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे जो है World Food Prize. तो ये क्या होता है, किस लिए दिया जाता है, ये सब चीज़ें हमारे लिए इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स और मेंस दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यू से। प्लस ये बहुत ज़्यादा आपके लिए फॉडर का काम करेगा। तो आपको ये सारे के सारे पॉइंट्स आप किसी भी एरिया में डाल सकते हो। आपको एग्रीकल्चर से रिलेटेड आए, फूड से रिलेटेड आए, उसमें आप डाल सकते हो, इंडिया के कंट्रीब्यूशन से रिलेटेड आए या साइंटिफिक डेवलपमेंट से आए, तो ये सारे पॉइंट्स उसमें भी आपको काम आएंगे, एसेज में काम आएंगे एंड आपको मेंस के अंदर भी काम आएंगे। तो ये वाला जो टॉपिक है बहुत ज़्यादा आपको फॉर्डर पॉइंट्स की तरह भी काम आएगा और जो फैक्चुअल चीज़ें हैं वो आपको याद होनी चाहिए क्योंकि प्रीलिम्स के अंदर फैक्ट्स पूछे जा सकते हैं। एंड आपको ये भी याद रखना है कि World Food Prize को हम Nobel Prize for Food and Agriculture कहते हैं। So Nobel Prize for Food and Agriculture, तो दोनों में से कोई भी लिखा हो तो सेम ही मतलब है उसका। ये भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है।
वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। Subscribe कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही इस बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स जो Unacademy के articulate चैनल की हैं वो मिलती रहें। You should also join our Telegram channels, तो आप लोगों को हमारे Telegram चैनल्स को भी ज्वाइन करना चाहिए जिससे कि आपकी यूपीएससी की तैयारी अच्छे से हो सके, क्योंकि आपको इसमें रेगुलर अपडेट्स मिल जाएंगे, PDF फाइल्स मिल जाएंगी और अन्य रिसोर्सेज जो भी आपके एग्जाम से संबंधित हैं वो सारे के सारे यहाँ पे डाल दिए जाते हैं। तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक मिल जाएगा। तो ये Unacademy articulate का Telegram चैनल है। इसके अलावा ये मेरा पर्सनल डिस्कशन ग्रुप है स्टडी टाइम वाईटी, आप इसे सर्च करेंगे तो Telegram पे आ जाएगा। इसके अंदर आपके कोई भी सवाल जवाब हो तो वो आपको सभी एड्रेस किए जाते हैं। एंड ये मेरा अनिकेत सर के नाम से Telegram चैनल है जिसपे मेरी और जो अपडेट्स हैं वो आती रहती हैं, तो आपको इसको भी ज्वाइन कर लेना चाहिए। ऑफकोर्स ये सब फ्री है। तो हमारे नए तीन बैचेस शुरू हो रहे हैं Unacademy प्लस पे, जो कि आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन कराएंगे 2020-21 के प्रीलिम्स के लिए एंड ऑफकोर्स मेंस के लिए, और पूरा इंटरव्यू कोर्स भी इसमें कवर होगा। तो आप देख सकते हो कि ये बायलिंगुअल बैच है, इसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों का ही इस्तेमाल किया जाएगा। ये हिंदी ओनली बैच है जिसके अंदर अगेन अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाएगी और काफ़ी ज़्यादा आपको कंफर्टेबल रहेगा। एंड ये इंग्लिश ओनली बैच है, अगर आपको रीजनल लैंग्वेजेस आती हैं या फिर हिंदी नहीं आती, आप इंग्लिश मीडियम से पढ़ते हैं तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट बैच है। तीनों के अंदर ही आपका जो बैच है वो 15 जून से स्टार्ट हो रहा है और आपका पूरा कंप्लीट इसमें सिलेबस कराया जाएगा। प्रीलिम्स और मेंस की टेस्ट सीरीज़ भी कराई जाएगी, डाउट क्लियरिंग सेशंस भी होंगे और इंटरव्यू प्रिपरेशन भी कराई जाएगी। एंड आप अगर मेरा कोड यूज़ करते हो ANI7 तो आपको 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो 24 मंथ्स का प्लान है जिसमें आपको 67% तक ऑफ मिल जाता है एंड 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग my code. And अगर आप 12 मंथ्स का प्लान लेते हो तो आपको 54% डिस्काउंट मिलता है और ANI7 code use करके आपको 10% एक्स्ट्रा और डिस्काउंट मिल जाएगा।
इसके अलावा हमारा एक all India free mock test हो रहा है 21 जून को, जिसके अंदर आप पार्टिसिपेट कर सकते हो और अपनी सेल्फ असेसमेंट देख सकते हो कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हैं और आपको कितनी प्रिपरेशन की किस एरिया में ज़रूरत है। सो, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि जो ये अवार्ड मिला है बी 2020 का, वो इंडियन अमेरिकन साइंटिस्ट को मिला है जो है डॉक्टर रतन लाल। तो इंडियन अमेरिकन हो गए तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो गया कि इंडिया की कंट्रीब्यूशन हम कहीं ना कहीं रिकॉग्नाइज करते हैं, भाई इंडियन ओरिजिन के बंदे को कोई रिकॉग्नाइजेशन मिली है। So Doctor Rattan Lal has been declared as the winner of the World Food Prize of 2020। ये आप देख सकते हो इमेज इनकी 2020 रतन लाल, ठीक है, ये इनकी इमेज है। I believe soil is a living thing, इन्होंने कहा है कि जो सॉइल है वो भी अपने आप में एक लिविंग थिंग है। That's what soil health means, soil is life. ये कहते हैं सॉइल हेल्थ इसीलिए ज़रूरी है और सॉइल अपने आप में लाइफ है। Every living thing has rights, therefore soil also has right. और जिस तरह से हम कहते हैं कि हर एक जीवित चीज़, जीवित प्राणी के राइट्स होते हैं, कुछ उसके हम मौलिक अधिकार देते हैं, तो उसी तरीके से सॉइल को भी उसका एक मौलिक अधिकार मिलना चाहिए, उसको भी हमें एक लिविंग थिंग की तरह ट्रीट करना चाहिए। He played a major role in developing the mainstream of soil-centric approach to increasing food production that conserves natural resources and mitigates climate change. तो इन्होंने बहुत बड़ा रोल प्ले किया है एज अ साइंटिस्ट, जिसमें इन्होंने सॉइल सेंट्रिक अप्रोच यानी कि सॉइल के हिसाब से हम किस तरह से चीज़ों को उगाएं, किस तरह से फूड प्रोडक्शन को इंक्रीज करें और साथ ही साथ नेचुरल एनवायरनमेंट को, नेचुरल रिसोर्सेज को भी जो है बचा के रखें, उस चीज़ को इन्होंने एड्रेस किया। और क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट को हम किस तरह से मिनिमाइज कर सकते हैं, इस पर भी इन्होंने शोध किया। Three separate United Nations climate change conferences have adopted his strategy of restoring soil health as a means of sequestration carbon. तो जो कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन का कंसेप्ट हम एनवायरनमेंट में पढ़ते हैं, और ये मैंने आपको एनवायरनमेंट वाली क्लास में डिटेल में समझाया हुआ है, तो मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ। कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन, इसके अंदर हम क्या करते हैं, हम जितनी भी हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड इकट्ठी हो रही है उसको हम आर्टिफिशियली, आर्टिफिशियल मेथड से, मशीन्स के माध्यम से, पाइप्स के माध्यम से वाटर बॉडीज़ के अंदर या सॉइल के अंदर स्टोर कर देते हैं। तो वो जो होता है प्रोसेस, उसको हम सॉइल सॉरी कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन कहते हैं और इससे सॉइल हेल्थ इंप्रूव होती है। और जो यूनाइटेड नेशंस की क्लाइमेट चेंज की कॉन्फ्रेंसेज हैं उन्होंने भी 3 बार इनकी स्ट्रैटेजीज को अडॉप्ट किया और सिक्वेस्ट्रेशन जो है इसको मेन स्ट्रीम में लाने का काम किया। In 2007, he was among the recognized with the Nobel Peace Prize certificate for his contribution to the Intergovernmental Panel on Climate Change IPCC reports when IPCC was named co-recipient of the Nobel Prize. तो 2007 के अंदर भी इनको नोबेल पीस प्राइज का सर्टिफिकेट दिया गया था, क्योंकि इन्होंने आईपीसीसी के अंदर यानी कि intergovernmental panel on climate change के अंदर बहुत ज़्यादा काम किया था और आईपीसीसी उस साल को रिसिपिएंट था नोबेल प्राइज का।
ऑब्जेक्टिव्स की अगर हम बात करें जो हमारे फूड World Food Prize है उसका, तो World Food Prize हमारा जो है ये फोरमोस्ट इंटरनेशनल ऑनर है जो रिकॉग्नाइज करते हैं किसी भी पर्सन की अचीवमेंट को, इंडिविजुअल की अचीवमेंट को, जिसने improvement of quality, quantity and availability of food की बात की हो। यानी कि आपने किसी भी तरह से फूड के अंदर योगदान दिया हो, खाने के अंदर योगदान दिया हो, खाने पदार्थों के अंदर, फूड क्रॉप्स के अंदर योगदान दिया हो, जिससे कि उनकी क्वालिटी इंप्रूव हो सके, क्वांटिटी इंप्रूव हो सके और ओवरऑल अवेलेबिलिटी जो है वो बढ़ सके, ताकि जो फूड हंगर है या ग्लोबल हंगर है उन सब तरह की प्रॉब्लम्स को हम ख़त्म कर सकें। सेकंड फील्ड कवरेज की बात करें तो it is an annual award, ये हर साल दिया जाता है, that recognises contribution in any field involve in the world food supply, जैसा कि अभी हमने देखा, including plants, animals and soil sciences, food sciences, technology, nutrition and rural development. तो अगेन इसके अंदर कई सारी तरह की आपकी चीज़ें आ जाएंगी, आपकी प्लांट्स आ जाएगा, एनिमल्स आ जाएगा, सॉइल साइंसेज आ जाएगा, फूड साइंसेज आ जाएगा, टेक्नोलॉजी आ जाएगा, न्यूट्रिशन आ जाएगा। तो मतलब किसी भी तरीके से अगेन वही बात है कि क्वालिटी, क्वांटिटी या अवेलेबिलिटी ऑफ फूड को अगर आप इंक्रीज कर रहे हो तो आपको ये एनुअल अवार्ड दिया जा सकता है। इंडिविजुअल्स को भी दिया जाता है, इंडिविजुअल को ही रादर दिया जाता है, और एनुअल होता है, हर साल होता है। एलिजिबिलिटी की बात करें तो it is open for any individual, जैसा मैंने आपको बताया, without any regard to race, religion, nationality और पॉलिटिकल बिलीफ। तो आप किसी भी कंट्री के हों, किसी भी रिलीजन के हों, किसी भी रेस के हों, पॉलिटिक्स को मानते हो ना मानते हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपने कोई कॉन्ट्रीब्यूशन दिया था as a scientist, as a humanitarian person, तो आपको ये अवार्ड दिया जा सकता है। कैश प्राइस की बात करें तो इसके अंदर कैश प्राइस भी दिया जाता है ढाई लाख डॉलर्स का, और इसके बाद उनका स्कल्पचर भी बनाया जाता है जो कि एक वेल नोटेड डिज़ाइनर बनाते हैं, तो स्कल्पचर भी बनाया जाता है। तो ये हमारे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं है, eligibility is more important. The prize is presented each year on October around United Nations World Food Day sixteen October. तो ज़्यादातर ये अक्टूबर में दिया जाता है क्योंकि सिक्सटीन अक्टूबर जो है यूनाइटेड नेशन का वर्ल्ड फूड डे मनाया जाता है। और जो ऑर्गेनाइजेशन ये प्रेजेंट करती है वो है वर्ल्ड फूड प्राइज फाउंडेशन। तो World Food Prize and Foundation, तो ये जो फाउंडेशन है अगेन इसको बहुत सारी कंपनी सपोर्ट करती है, इंडिविजुअल सपोर्ट करते हैं, तो इनको डोनेशन से जो पैसा इकट्ठा होता है उसी से ये इस प्राइस को जो है डेजिग्नेट करते हैं ताकि इस फील्ड के अंदर काम किया जा सके और इंडिविजुअल जो काम कर रहे हैं उनको रिकॉग्नाइज किया जा सके। जो ये फाउंडेशन है इसकी लोकेशन जो है अमेरिका में है, तो ये डेस मोनेस यूएसए के अंदर लोकेटेड है। अब इसके बारे में कुछ और फैक्ट्स देख लेते हैं। Doctor Norman, winner of the Nobel Peace Prize in 1970s। तो जो डॉक्टर नॉर्मन थे जिनको नोबेल पीस प्राइज मिला था 1970s के अंदर for his work in global agriculture, उन्होंने इस प्राइज़ का निर्माण किया था। तो उन्होंने ये World Food Prize का निर्माण किया था। इनको ग्लोबल एग्रीकल्चर में काम करने के लिए नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया था 1970 के अंदर, और इनको फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन भी कहा जाता है। ये फैक्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आपसे पूछा जा सकता है एक स्टेटमेंट देके कि recently World Food Prize was in news, it was conceived by dash and dash, और उसके बाद आपसे पूछा जा सकता है सेकंड स्टेटमेंट में कि Doctor Norman is considered as father of green revolution, तो ये आपको पता होना चाहिए। एंड जब आप ग्रीन रेवोल्यूशन की बात करते हो तो इंडिया के अंदर फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन कौन है, वो है डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन, वो भी आपको पता होना चाहिए।
The World Food Prize was created in 1986 with the sponsorship of General Foods Corporation. तो इसके अंदर 1986 के अंदर स्पॉन्सरशिप दी गई थी जनरल फूड्स कॉर्पोरेशन द्वारा, जिन्होंने ऑफ कोर्स इस पूरे प्राइस का खर्चा वगैरह उठाया था। It is also known as Nobel Prize for Food and Agriculture. ये भी इंपॉर्टेंट है। World Food Prize का जो अदर नेम है वो होता है Nobel Prize for Food and Agriculture. तो ये आपको याद रखना है, Nobel Prize for Food and Agriculture. उसके बाद आ जाता है डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। तो जैसा मैंने आपको बताया कि डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन का नाम हम डॉक्टर नॉर्मन के साथ जोड़ते हैं क्योंकि उन्हें overall father of green revolution कहा जाता है और इनको इंडिया की ग्रीन रेवोल्यूशन का फादर कहा जाता है। So doctor M S Swaminathan was the father of India's green revolution and was the first recipient of this award in 1987। तो 1987 के अंदर जो फर्स्ट टाइम ये अवार्ड दिया गया था, World Food Prize दिया गया था, या फिर जिसको हम Nobel Prize for Food and Agriculture बोलते हैं वो दिया गया था, तो डॉक्टर स्वामीनाथन को दिया गया था, जो कि अगेन एक इंडियन थे। तो ये हमारे लिए बहुत प्राउड वाली बात थी और इनको इंडिया का फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन कहा जाता है। So it was a small topic, World Food Prize क्या होता है, तो हमने इसको डिस्कस कर लिया। और जो डॉक्टर रतन लाल हैं इनके बारे में जितनी भी इंफॉर्मेशन है, इनकी बायोग्राफी पे मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसके अंदर आपको इनके सारे के सारे विचार भी देखने को मिलेंगे और इन्होंने क्या कुछ कॉन्ट्रीब्यूट किया, किस तरह से सॉइल हेल्थ को जनरेट किया और ये क्या कुछ इंडिया के बारे में बताते हैं, वो हम डिस्कस करेंगे। Thank you for watching.
तो चलिए अब आखिर में देख लेते हैं कि हम आपको बार बार कहते हैं आपको अनअकैडमी प्लस ज्वाइन करना चाहिए, तो क्यों ज्वाइन करना चाहिए, क्या रीजंस हैं जिसके लिए हम आपको कहते हैं कि अनअकैडमी प्लस किसी ऑफलाइन कोचिंग से बेटर है। तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि आप अपने फेवरेट टीचर से सीख सकते हैं। तो इसके अंदर कोई टीचर्स के ऊपर बंदिश नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं और आपको वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाने वाले सर जो हैं वो अच्छे लगते हैं और उनका पॉलिटी आपको समझ में भी आता है, लेकिन हो सकता है इकोनॉमिक्स या हिस्ट्री या कोई और सब्जेक्ट है जो आपको नहीं समझ में आता या आप उन टीचर से नहीं समझना चाहते, किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं, तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है, कहीं और जाना पड़ता है। लेकिन अनअकैडमी प्लस में ऐसा नहीं है, आपको जिस भी टीचर से जो सब्जेक्ट समझ में आता है आप उससे वो पढ़ सकते हैं। तो आपने ए सब ए टीचर से सपोज कीजिए पॉलिटी पढ़ा, आपको अच्छा लगा, लेकिन ए टीचर का ज्योग्राफी आपको अच्छा नहीं लगा, तो आप किसी और बी टीचर के पास जाकर भी उस सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं और उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी मर्जी बार टीचर्स को स्विच कर सकते हैं। अपने हिसाब से जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ टीचर्स लगता है आप उनके जो लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे बैठे आराम से पूरा कर सकते हैं। सेकंड, यहाँ पे आपको डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं, तो यानी कि आपके सारे डाउट्स जो हैं वो टू the point बिल्कुल साथ के साथ ही निपटारा कर दिया जाता है, तो निप इन द बड हो जाता है, ताकि कोई भी डाउट ऐसा ना हो जो लिंगर ऑन करता रहे और बाद में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, रिवीजन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आए, तो आपके सारे डाउट्स को स्पेसिफिक सेशंस के अंदर कंप्लीटली कवर कर दिया जाता है। अगेन, जो बहुत बार आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उसमें ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपका क्लियरिंग डाउट सेशन चलता रहेगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते रहेंगे।
उसके बाद आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मल्टीपल जो courses हैं वो मिल जाते हैं और आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाता है पूरी Unacademy लाइब्रेरी का। तो सपोज़ कीजिए आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं एंड आईएएस की भी तैयारी कर रहे हैं। अब आईएएस के बीच में आपके यूपी पीसीएस का एग्जाम निकल आता है, तो उस टाइम पे आपको यूपी पीसीएस के लिए कोई स्पेसिफिक courses देखने हैं, स्पेसिफिक लेक्चर्स देखने हैं, तो आप वो भी इसी सब्सक्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन आपको अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी बेसिकली करा रही है, तो एक ही सब्सक्रिप्शन से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो अगेन अगर आप अच्छे से इसका फ़ायदा उठाएं तो आप मल्टीपल एग्जाम्स भी क्रैक कर सकते हैं और जो आपकी बेस्ट जो आपको जॉब लगती है आप उसको रख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको बिना डबल पैसे खर्च किए आपकी अच्छे से सारी तैयारी हो जाती है। एंड अगेन घर बैठे बैठे, क्योंकि घर बैठे बैठे एक बहुत बड़ा कंफर्ट है और आपके बहुत सारे पैसे बचते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं तो आपका एक तो आने जाने का खर्चा लगता है उसमें, उसके बाद कई बार पार्किंग फ़ीस लगती है, उसके बाद अगर आप किसी दूर अपने आप गांव में रहते हैं या आपके शहर के आसपास कोई कोचिंग नहीं है तो आपको जाके रहना पड़ता है, उसमें आपका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ जाता है, आपका खाने का, रहने का और अन्य चीज़ों का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो वो सारे के सारे आपके खर्चे इसमें दूर हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे रियल टाइम इंटरेक्शन है टीचर्स के साथ। तो ऐसा नहीं है कि वीडियोस चल रही हैं तो आप टीचर से बातचीत नहीं कर सकते या उनसे जुड़ नहीं सकते, बल्कि यहाँ पे आपका जो कनेक्ट है वो अच्छे से होता है। आप लाइव चैट के अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, टीचर साथ के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद आप पर्सनलाइज डाउट सेशंस ले सकते हैं जिसके अंदर आप टीचर से बात कर सकते हैं। तो टीचर्स के साथ आपका इंटरेक्शन जो है वो पूरा अच्छे से रहेगा, जैसे कि आपका ऑफलाइन क्लासेस में रहता है। तो आप इस चीज़ को तो बिल्कुल मन से निकाल दीजिए कि टीचर्स के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा या डाउट्स जो है वो बच जा रहे हैं, डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे। इसके अलावा आपको यहाँ पे अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज मिलेगी। तो एग्जाम से पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपने कितने टेस्ट किए, क्योंकि जितने टेस्ट किए और स्पेशली जो हम टेस्ट में गलत करते हैं चीज़ें वो हमें ज़रूर याद रह जाती हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर की जो गलतियां हैं वो आपकी बार बार रिवाइज होंगी। तो आपको अलग से टेस्ट सीरीज़ के लिए कोई पेमेंट नहीं करना, इसके अंदर आपके अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज़ रहेंगी जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा हर क्लास के आपको PDF notes मिलेंगे एंड PDF भी आपको दोनों तरह से मिलेंगे, एनोटेटेड और बिना एनोटेटेड। तो अगर प्लेन सपोज कीजिए आपने कोई एमसीक्यू का कोर्स लगाया और उसके अंदर आपने प्लेन PDF file ले ली, तो आप बाद में उसको खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चंस याद हो गए। एंड बाद में आप उसे अनएनोटेड जो एनोटेटेड है जिसमें टीचर्स ने आपको आंसर्स और रीजंस वहाँ कराए हैं उसके साथ मैच करके देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग कितनी करेक्ट थी। तो इस तरीके से आपकी एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। प्लस आपको जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं उनके भी हर एक चैप्टर के हर एक वीडियो के PDF notes दिए जाते हैं। इसके अलावा आपका फुल सिलेबस कवरेज होता है। बहुत बार बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो अधूरा रह गया, सर ने एनसीईआरटीज नहीं कराई या कुछ नहीं कराया, कुछ ना कुछ किसी ना किसी कोचिंग पे कुछ रह जाता है। तो बहुत सारी कोचिंग्स जो है वो कंप्लीट भी करा देती हैं, लेकिन कुछ बच्चों का रह जाता है। लेकिन Unacademy पे आपको पूरा पाठ्यक्रम कराया जाएगा, पूरा सिलेबस आपका कवर किया जाएगा। एंड इसके अंदर एक और एडवांटेज है, वो ये है कि अगर आपको लगता है किसी टीचर ने कोई टॉपिक मिस कर दिया या कोई टॉपिक आपको ठीक से समझ नहीं आया, तो आप वो स्विच करके दूसरे टीचर का सेम टॉपिक सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। उसके अंदर भी आपको कोई रोक नहीं है, कोई आपके एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है।
एंड लास्टली आप सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो और ऑफलाइन भी देख सकते हो। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि किसी रिमोट एरिया में रहते हैं या फिर किसी भी रीज़न से वहाँ पे इंटरनेट की रिसेप्शन अच्छी नहीं आती। जैसे सपोज करो अभी साइक्लोन वगैरह आ गया था तो इंटरनेट रिसेप्शन जो थी बहुत सारे एरियाज़ में इंडिया में, वो कोस्टल एरियाज़ की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। उस केस में अगर आपने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपका सिलेबस, आपकी पढ़ाई नहीं रुकती और आप साथ के साथ उन चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो और आपका जो पढ़ाई का नुकसान है वो कहीं ना कहीं अवॉइड हो जाता है। प्लस आपका डाटा भी बचता है। तो अगेन क्योंकि आप बार बार अगर चलाओगे तो आपका डाटा यूज़ होगा, तो उस केस के अंदर आप एक बार ऑफलाइन सेव करके रख लोगे तो उसे जितनी मर्जी बात आप रिपीट पे चला सकते हो और ऑफलाइन सारी की सारी वीडियोज़ को देख सकते हो। तो ये अगेन एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस मैंने बताया आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए अनअकैडमी प्लस। अगर आपको लगता है कि अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन अच्छा है, आप हमारी वीडियोस देखते हो, हमारी क्वालिटी देखते हो, तो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग द कोड ANI7। तो इस कोड से आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आपका जो नेट अमाउंट है वो काफ़ी कम आ जाता है। और मैंने आपको शुरू में भी जैसा बताया था, अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन इकट्ठे ले लेते हो तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक डिस्काउंट मिल रहा है और प्लस टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल रहा है यूजिंग द कोड ANI7। तो अगेन ये बहुत अच्छी डील है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching this video and have a nice day.